आइए दोस्तों, देखते हैं हम लोग मटर की खेती, जो आप लोग देख सकते हैं, ये ड्रिप इरिगेशन सिस्टम में लगा हुआ है और अब ये इतना ग्रोथ पे पहुँच चुका है। और ये जो प्लॉट आप देख रहे हैं, पूरा इस प्लॉट में मटर जो है लगा हुआ है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मटर की खेती ड्रिप में। ये अभी खुरपी करने के लिए तैयार है। इसमें किस लेवल का ग्रोथ है आप लोग देख सकते हैं। कैसे इसमें बहुत सारा छेद करके लगा हुआ है मटर। खरपतवार भी थोड़ा बढ़ गया है, इसमें साफ करवाना होगा इसको। और ये पूरा प्लॉट जो है मटर से भरा हुआ है। और उधर कुछ एरिया में जो है कि खुरपी खुपाई चालू है, जैसे कि हम लोग इसको खुरपी करना भी बोल सकते हैं। इधर देखिए, जैसे इधर जो भी घास वगैरह था उसका साफ सफाई हो गया है। अब ये रुपाई का लगभग 20 दिन हुआ है और ये पूरे पूरे प्लॉट में जो है लगा हुआ है। ये पूरे इस प्लॉट में मटर जो है लग चुका है, खुरपी हो रहा है अभी। और ग्रोथ थोड़ा गर्मी की वजह से कम यहाँ पे दिख रहा है हम लोगों को, कि ठंडी जिस हिसाब से लगना था उस हिसाब से अभी चालू नहीं हुआ है, तो थोड़ा सा इफेक्ट जो है उसका पड़ा है इसमें।
ये पूरा प्लॉट जो है हरा भरा हो जाएगा एक महीना में बहुत ज़बरदस्त तरीके से, जैसे हम लोग पहले प्रीवियस वीडियो में देखे हैं। बीन्स की खेती, ये मटर की खेती का है, इसका भी नेक्स्ट जब प्रोडक्शन चालू हो जाएगा उसका भी वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छे तरीके से ये है हम लोग का लगा हुआ ये सारे प्लॉट में। आप देख सकते हैं पूरा ये मटर का प्लॉट है। ये डुफ्लोरा वेराइटी है, डुफ्लोरा का हाइब्रिड मटर, काफ़ी अच्छा इसका फल सेटिंग भी रहता है। तो हम लोग इसको देखेंगे। और ये पूरा प्लॉट का वीडियो था जो हम लोग देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से जो है ये लगा हुआ है ड्रिप इरिगेशन सिस्टम में मल्च के अंदर मटर की खेती। तो आप लोग भी इसको देख के सीखिए और एक खेती की तरह रुझान लाकर एक अच्छा इनकम की ओर आगे बढ़िए। और इसी तरीके के नए नए वीडियो जो है इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो आप लोग जुड़े रहिए मेरे इस यूट्यूब चैनल पे और नॉलेज गेन कीजिए और अपने इनकम साइज़ को बड़ा कीजिए। धन्यवाद।